आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं हेल्दी और cute baby chahiye तो pregnancy में बिल्कुल भी ना खाएं कुछ चीज़ें जो मैं इस video में बताने वाली हूँ। अक्सर देखा जाता है कि गर्भवती महिलाओं को कोई भी चीज़ बहुत सावधानी से खाने को कहा जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कई हेल्दी चीज़ें भी माँ और बच्चे के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। pregnancy के दौरान कई बार कुछ भी खाने का मन कर जाता है और ऐसे में बिना डॉक्टर की सलाह के कुछ नहीं खाना चाहिए, क्योंकि आपका ऐसा कुछ भी खा लेना आपको और आपके बच्चे दोनों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। इसके अलावा कुछ भी हेल्दी चीज़ें भी आपको कभी-कभी नुकसानदेह साबित हो सकती है। आइए जानते हैं ऐसी ही पांच अच्छी चीज़ों के बारे में जो नॉर्मल इंसान के लिए तो फ़ायदेमंद है, लेकिन एक गर्भवती महिला के लिए यह काफ़ी नुकसानदेह साबित हो सकती है। पहला है कच्चा अंडा। कच्चे अंडे में कुछ हानिकारक जीव जैसे कि ई कोलाई और साल्मोनेला पाया जाता है। ये गर्भवती महिला के आंतों में इन्फेक्शन पैदा कर सकता है। यह जरूरी होता है कि गर्भावस्था के दौरान कच्चे अंडे का सेवन बिल्कुल भी ना किया जाए। अगला है सॉफ्ट चीज़। गर्भवती महिलाओं को सॉफ्ट चीज़ खाने से बचना चाहिए। सॉफ्ट चीज़ में शामिल है फीटा, ब्री और कैम्ब्रेट्स पनीर। यह गर्भावस्था के दौरान सुरक्षित नहीं माना जाता है। अगला है अनपौष्टिकृत दूध और जूस। अनपौष्टिकृत दूध और कई नरम चीज़ों से गर्भावस्था के दौरान आपको थोड़ा बचना चाहिए। अगर चीज़ पर यह लेबल लगा है कि वह पौष्टिकृत दूध से बना है तो गर्भावस्था के दौरान इसका इस्तेमाल करना सुरक्षित है, लेकिन अगर लेबल पर स्पष्ट नहीं हो रहा है कि इससे बचना बेहतर होगा क्योंकि इसमें बैक्टीरिया हो सकता है। अगला है कच्ची अंकुरित सब्जियां। गर्भावस्था के दौरान कच्ची अंकुरित सब्जियों से बचना चाहिए क्योंकि ऐसी सब्जियों में अंकुरन के दौरान बैक्टीरिया मिल जाता है। इस प्रकार के कच्चे अंकुरित जैसे अल्फला, तिपतिया घास, मूली और मूंग खाने से बचें। अगला है हर्बल सप्लीमेंट। आमतौर पर हर्बल सप्लीमेंट की जांच अन्य दवाओं की तरह नहीं होती, इसलिए इसे गर्भावस्था के दौरान सुरक्षित नहीं माना जाता। इसलिए गर्भावस्था के दौरान हर्बल सप्लीमेंट लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात जरूर कर लें। अगर आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमारा ढेर सारा धन्यवाद। आपका हमारे चैनल पे आने के लिए फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।